और उस समय क्या ध्यान रखे जाने वाली और सावधानिया मरतने वाली बाते हैं उन पर चर्चा करूँ बहुत संख्शेव में चुंकि अपनी ये जो सफलता की प्रक्रिया इसको मैं एक क्रिशी के रूपक से बताना चाहूंगी अगर मैं बोल रही हूं और आपको लगता है कि समय जादा नहीं हो रहा और आप बोल नहीं हो रहे तो एक बार तालिया बजागर स्वाधर प्रक्रियु तो क्रिशी के रूपक से समझाना चाहूंगी क्योंकि अब राजस को विभाग से जुड़ गई हूं तो क्रिशी बीज फसल पटवारी गिर्दावर इंसे दिन भर सामना होता रहता है तो उदारिन भी वैसी देने लग गई हूं दोस्तों किसी भी बीज के अंकूरण उसकी वृध्धी इस्थायत वर फल फूल सहीत पूरा व्रक्ष बनने में ही सफलता की प्रक्रिया नहीं थे किसी भी बीज के अंकूरण के लिए सर्व प्रथम और सर्वादिक महत्वपूर योग्यता है उस बीज का अंकूरण योग्य होना इसलिए सबसे पहले अपने अंदर जहांके एक बार एक पागल आईने में खुद को देखकर कह रहा था कि यार इसको कहीं देखा लगता है बहुत देर टेंशन में सोचने के बाद वह बोला भत तरीकी और यह तो वह है जो उस दिन मेरे साथ बाल कटवा रहा था यह तो खैर पागल था लेकिन हम जैसे पढ़े लिखे और स्वस्त चित व्यक्ति भी खुद को नहीं पहचानते हैं अपने भीतर नहीं जांक पाते हैं रास्ता में अगर कंकडी कंकड हो और अगर अच्छा जूता पहना हो तो उस पर चला जा सकता है लेकिन एक अच्छे जूते में भी अगर कंकड हो तो रास्ता चाहे कितना ही पढ़िया क्यों ना हो उस पर कुछ कदम चला पुछ मैरे कहने का मतलब इतना ही है कि पहले बाहर की चुलोतियों से पहले खुद की कमजोरियों से जीते लड़े बीच के अंकूरण के बाद अंकूरण के लिए आवशकता होती है उपचाओ भूमी की और मुझे नहीं लगता कि प्रतियोगिता के दोर में उपचाओ उपन के मामले में राजस्थान विश्व विध्याले का कोई सानी होगा यहां का मार्गदर्शन आपके लिए सदेव पत्ध प्रदर्शक का कार्य करता रहेगा आपको अपनी तयारी के लिए लक्ष प्राप्ति के लिए जहां कहीं भी किसी भी कूचिंग संस्थान महा विध्याले अत्वा व्यक्तिकत मार्ज दर्शन के लिए कहीं भी अपने आपको समर्बित करें तो उस भूमी का उपजावपन जाच ले क्योंकि कई बार योग के बीज भी उपजावपन भूमी के अभाव में अंकूरित नहीं हो पाते हैं बीज के अंकूरण के पश्चात आउशपता होती है खाद, कीट नाशक और उत्प्रेर कोगी विध्यार्थी के लिए खाद का काम करते हैं उसकी कक्षा, उसकी पुस्तके, उसके मित्र, उसका जो पढ़ाई का आसपास का माहोल है वो उसके गुरुचन जो उसे एकागृता और ज्ञान संचे की विधी प्रदान करते हैं एकागृता पर थोड़ा सा कुछ विद्यारती ऐसे होते हैं जो पढ़ते हुए टीवी, रेडियो चलाते हैं, एफम चलाते हैं और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कान में इयरफोन डालकर म्यूजिक सुनते हुए फिर बढ़ाई करते हैं और अगर पास में बढ़ोस में कोई शादी हो रही है और आत्री जागरन हो तो तो उन्हें डिस्टर्बेंस होता है सर मैं अपना उधारन देना चाहूंगी कि मेरे घर के इस तरफ मंदिर है और इस तरफ मस्जिद सुबा उठते ही इधर से घास खाये गई या दूद पी ए गवाल छोटों सो मेरो मदन गोपाल शुरू हो जाता था तो उधर ला इला इलिल्ला मुहम्मद रसुलिल्ला के साथ शाम धलती थी बारात भी उधर से ही जाती थी सतराम के जैकारे में लेकिन मैं आपको बता दू कि मैंने अपनी पूरी पढ़ाई अपने घर की छत की तरफ जाने वाली उस आखरी सीड़ी पर बैठ कर की थी और मुझे हर तरह के शोरगूल में एकागरता का इतना अभ्यास हो गया था कि पता ही नहीं चला कब होली की गेर निकल गई और कब धोल ताशों के साथ महरम के ताजी है पढ़ते वक्त मुबाइल बंद रखे अगर वाटसिप, मेसेंजर और फेस्बुक नहीं चलेगा तो एकागरता में वृध्धी होगी लेखन शेली में सुभार होगा और तो फिम्टी में आने की समखावनाएं भी बढ़ सकती है मेरे बात करें तो मैं बताओं मैंने मुबाइली नहीं रखा था यहां बेठे मेरे साथ ही इस बात के गवा है कि मैंना Android Mobile OTS में आके खरीदा था और अब वाटसिप पर जुडने वाली मैं अपने बैच की आखरी मेंबर थी कीटनाशकों की बात करते हूं उसके बाद जिस प्रकार पोधे की जडों के दीमक और पत्तों के एक कीडा लग जाता है उसी प्रकार एक विध्यारती के भी धैरिये के लालज का मेहनत के आलस्य का सादगी के विलासिता का और पढ़ाई के बटकाव का घुन लग ही जाता है और ऐसे में अनुसाशन ही वह कीटनाशक का कारी करता है मित्रो अनुसाशन ही वह ओशती है जो किसी भी लक्ष की प्राप्ती के लिए किये गए साधना के तपूबल के ओज को परिवर्दित कर देता है इसलिए अपने आपको अनुसाशित बनाए व्यवस्तित बनाए अपना खाना पीना जागना सोना ये सब सहियत बनाए और इसके लिए गीता का एक शलोग मेरी प्रेरना रहा है कि युक्ता हार विहार से युक्त सर्वस्य चेश्ट सू युक्त स्वपनाव बोध से योगो भवती दुखहा अर्थार्थ अपना सोना जागना आहार विखा दिहार और अपनी चेश्टाएं ये सहियत हो जैसे उत्प्रेरकोंगी ये उत्प्रेरक भी दो प्रकार के होते हैं एक तो वे जो पोधे में व्रिद्धितों करते हैं कि तो उसमें ऐसे विकार उत्पन कर देते हैं जिनें हम आजकल सबजियों और गेहों में कीट नाशकों के दुश्प्रभाव के रूप में देखते ह और दूसरे वे उत्प्रेरक जो पोधे में प्राकृतिक हार्मोंस को संदूरित करते हुए उसे स्वस्थ और लाबगायक वृत्थी प्रतुर्टी विध्यार्ति के जीवन में भी दो प्रकार के उत्प्रेरक होते हैं कि 2008 की परिक्षा में अंतिम रूप से चाइनित नहीं होने पर मुझे किसी ने कहा कि तू तो केवी की नोकरी से संतोश कर ले यह आरेस बनना तेरे बसकी बात नहीं है तो एक दूसरे मित्र ने कहा कि गिर को करने कंथड़ा हिरण कशो घी खाए आख चरे और पून भगे घोड़ा श्यूं आगो जाए कि हिम्मत कर हुंकार भर हिरण कौन सा घी खाता है लेकिन घोड़ों से आगे जाता है एक था उथ्फेरण और दूसरा था दूश्प्रेरण दूश्प्रेरण ना स्वैं करे ना दूसरों के दूस्प्रेरण का शिकार हो अपने मुकाम अपने उसूल खुद तै करे और हर बार लोगों की अब एक शाओ पर ख़रा उतरने की कोशिश ना करे एक बार रात के समय एक दुकांदार बंद करने ही वाला था कि एक कुत्ता उसके पास में आया कुत्ते के मुझे ठेली थी और उसमें कुछ सामान की लिस्ट थी दुकांदार में ठेली ली उसमें समान डाला बाकी पैसे डाले और सामने रख दी कुट्टे ने थेले मूमे उठाई और चल दिया दुकानदार से रहा नहीं गया वा आश्चर ये चकीत होकर कुट्टे के पीछे पीछे गया ये जानने के लिए कि इतने समझदार कुट्टे का मालिक कौन है टोब नजदीक आया कुट्टा बस में आगे की तरफ आ गया और पूछ लाकर इशारा किया बस रुखने पर कुट्टा उतर गया और आगे चल दिया दुकानदार भी उसके पीछे पीछे चला कुट्टे ने अपने पेर से दो तिन बार दरवाजा खट-कटाया मालिक बाहर निकल कर आया और उसने लाठी से कुट्टे की पिटाई की आप सूच रहे होंगे कि क्यों मालिक भी सूच रहा था उसने पूछा इसका कारण तो मालिक ने कहा बत्तमीज से बत्तमीज ने सारी नींद खराब कर दी चापी लेके नहीं जा सकता था घदा गहेंगा मित्रों जीवन की सच्चाई भी यही है लोगों की आपसे अपेक्षाओं का कोई अंत नहीं है जरासा आप चुके कि आपने बुराईया निगाल देंगे और बिछली सारी अच्छाईयों को भूल जाएंगे इसलिए आप तो बस अपना कर्तब भी कर्म करें आगे बहुत सी कठिनाईया है मा जी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है मा जी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है इस पार कुछ मगर उस पार बहुत है जिस शहर में खोली है तूने सीशे की दुकान उस शहर में पत्थर के खरिदार बहुत है लेकिन अगर आपने इश्चे कर लिया है कि आपको इस कठिन रहा पर चलना है अगर आपने सोच लिया है कि अब जलेपी की तरह इसमें उलज ही कहे है तो फिर क्यों नचाशनी में डूब कर जिन्दगी का मजा लिया जा जिन लोगों की नजरों में बुरे हैं आप कहदे उन्हें कि ले निट्रदान कर सकते हैं अपने असपास के परिभेश में केवल उन्ही तफ़ों को प्रभिष्ट होने की अनुमति दे जो सकारात्मक हो, विचारात्मक हो, बोधात्मक हो, सहीं दिशा देने वाले हो अन्यता आपके मस्तिश्क में क्रोध, इर्शा और द्वेश के रासाइनिक दुश्प्रभाव दिखने लगेंगे जो आपकी सोने की ठाली में पीतल की मेक जैसे अशोबनी ये लगेंगे तो अन्त की और बढ़ते हुए मैं अब कहूंगी कि इन सभी तत्वों के साथ अब एक तत्वों और बच जाता है और वो है जीवनदाई जल जिसकी आवशक्ता पोधे को व्रक्ष बनने तक रहती है यह जल कहीं से भी पोधे को मिल सकता है वर्शा से ओ से भूमिगत जल के स्वते परासरन से गुये से कुंड से नल से पाइप से जहां से भी मिले ये मिलना चाहिए और जल के समंकक्ष विध्यार्ति के लिए रखा जा सकता है नियमित अध्यन को जब तक आपके सपनों की जड़ों को नियमित अध्यन का पवित्र जल सीचता रहेगा तब तक आपके सपनों के पंखों में उडान रहेगी जुनून में जान रहेगी जड़े जमीन से जुड़ी रहेगी और नजरों में हादे आसमान रहेगी अगली बात कहते हुए एक सवाप्ति की ओर इस पात पर गोर कीजेगा कि विश्वास की जड़े कमजोर हो विश्वास की जड़े कमजोर हो तो माता पिता के आशिरवात का चल ले दिशाब्रम हो तो दृष्टिकोन की जड़ो को गुरुजनों के मार्गदर्शन के जल से सीचे भटकाव की भूक भढ़के तो एकागरता की जड़ो को आत्मचिंतन के जल से पोशित करे धैर ये धीरजदर्ने से इनकार करने लगे तो मानस की जड़ो को आध्यात्म की जल से सीचे और सबसे महत्वपूण अपने सपनों की सुनहरी जड़ो को सगारात्मक सोच के जल से सदेव सीचते रहे सफलता मजबूर होकर कामियाबी का मीठा फल आपकी महनत से तयार किएगे व्रक्ष पर प्रस्पूटित कर देगी जिसके बाद उसके संबर्धन और संडरक्षन की जिम्मेदारी दुनिया अपने आप ले लेती है तो आईए सफलता का प्रसाद पाने के लिए महनत के इस महायग्य में अपने श्रम की समीधा धैरिय की धूप अध्यन की आहूती और लक्ष की लो से अस्तिध्व की अगनी प्रज्वलित करते हैं और कुछ नया, कुछ मौलिक, कुछ बहतर करने का संकल्प गरते हैं मैं आशा करती हूँ मैं आशा करती हूँ कि शिंग रही इस विश्व विध्धाले से आप में सही कोई छात्र या छात्रा ऐसे, इसी ही तरह अपनी सफलता की कहानी बाटे, अपने अनुभव बाटे और मैं यही बैठ कर सुनू, गर्ब करूँ और कुछ नया सिखूँ और अगर हो सके, तो चाहि के साथ कंक्ल्यूजन करते हूए है vote of thanks दू तो मेरी शुद कामना बस इतनी ही है कि आपका पथ प्रशस्त हो, लक्ष उन्नत हो, गती अबाद रहे संगच़द्वं, संवदद्वं, संबो मनांसी जानताम का मूल मंत्र कभी विस्मृत ना हो आप सब की महनत, सब के संरक्षन, विश्व विध्याले में आपकी प्रतिष्ठा, आपकी निष्ठा आपके स्रिजन और सक्री नेट्रत्व से, संसकारों की नीव पर, समर्पण के खंबों के सहारे सोम्मेता के साथ खड़ा ये राजिस्तान विश्व विध्याले का महल, अपनी आस्था और विश्वास के साथ सदेव पुश्पित और पल्लवित होता रहे इसे के साथ धन्यवाद बहुत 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 धन्यवाद आपने अपने संबोधन में संप्रेशनी आता स्वाव लंबन और आदर स्वाधिता इन ती महान मूल्यों का संदेश हमारे प्रिया चात्रों को दिया आगे बढ़ते हुए अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा श्री गोवर्ण लाज जी शर्मा को क्यों बढ़ारे श्रद्धे मंच सम्मानिय स्रोताओ राधिका के बाद का समोधन निश्रित रूप से चनोती बूर्ण है कहने को ज्यादा कुछ बचा नहीं है मेरे पूर्व स्रोता पूर्व जो जन्होंने समोधित किया है बहुत कुछ कहा है मैं जो अंचुए पहलू है जिन पर कम बात हुई है उस पर अपना फॉकस करूँगा तीन बाते मैं आपके साथ शेयर करूँगा पहला प्लान भी दूसरा इंटीग्रेटेड एब्रोच और तीसरी प्रक्तिकल एब्रोच चुँकि आजकल का जो आरेस का परिक्षा का पूरा पैटर्ण है वो एक त्रीवर्षिय पंचवर्षिय योजना की तरह है पर बहुत मुश्किल होता है धहरे रखना क्योंकि हमारे अनिल जी ने कहा कि इसे एक्जामनेशन ओप पैसेंस यह धहरे की परिक्षा है तो हमें एक वेकल्पिक केरियर के रूप में निश्वित रूप से एक विकल्प रखना चाहिए ऐसा विकल्प रखें जो अपनी आरेस की और जो भी सिविल सर्विशेज की आप तयारी कर रहे हैं उसका स्लेवर्ष उसके साथ मैच करें कोई बैंकिंग का एक्जाम हो को ए अलग-अलग नहीं है मैं इसे बिल्कुल सेपरेट करके नहीं देखता हूँ यह इंटिग्रेटेड है पिल्लियम्स में और इंटरिव्यू चुकि आपका जो सलेक्शन है आपकी जो मैरिट है वो मैन एक्जाम और इंटरिवू के मार्क्स पर डिपेंड करती है उसी से आप अपने लक्ष की प्राप्ति में बहुत मुश्किल होता है तीनों की तैयारी आपको एक साथ करनी है क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो में नभवे प्रतिशत में में समाहित है आप जिस दिन से तैयारी शुरू करें अपने में पर फोकस करें और इंटरिवू की तैयारी के ल एक आरेस ओफिसर की तरह विभार करने का वो आप करने लग जाईए तीन चीज़े एक साथ तयारी में होती है आप knowledge लेते हैं, facts लेते हैं आपको उनको wisdom में convert करना होता है और उसके बाद आप परचूज में उसको convert करते हैं आप जो knowledge लेते हैं, वो परियात नहीं है उसका analysis आपको करना होता है क्योंकि जो प्रस्ण आते हैं, वो analytical आते हैं आप wisdom टबलब करिए जिससे conclusion आता है, आपके suggestion आते हैं और उसके बाद आप अपने जीवन में, अपने व्यक्तित में virtual लाईए जो आपके व्यक्तित परिक्षन के लिए, आपके interview के लिए